भागो मिसीफू, नहीं तो वो हमें पकड लेंगे हब नहीं पच पाएंगे मादद भागो मिसीफू, भागो देखाओ, मिस्टर मॉनिंग के घर का खुफिया रास्ता अरे वाँ कुदो मिसीफू आ रहा हूं ओ, यहाँ कितना अंधेरा है पस इस टनल से निकलने के बाद हम बच जाएंगे अखिरकार हम पहुच गए यह बहुत इंट्रेस्टिंग है हलो मिस्टर मॉनिंग हलो, अरे दोस्तो तुम इमर्जंसी दरवाजे से क्यों आए लंबी कहानी है अपनी खिड़की से बाहर देखो सब समझा जाएगा यह सब क्या है? पता नहीं, मैं तो बस अपने गार्डन में सबजियां हुगा रही थी और फिर पता ही नहीं चला कि यह सब कब और कैसे हो गया? अ-अ, मुझे माफ करना दोस्तों, यह मेरी गलती है क्या? दो दिन पहले की बात है ला-ला-ला-ला-ला-ला मीसीफू, क्या तुम मुझे बाल्टी भरके पानी दोगे, प्लीज? हाँ, जरूर टैटी यहाँ कोई पानी की बाल्टी नहीं है मैं पानी का पाइप देता हूँ ला-ला-ला-ला-ला-ला-ला अरे, नहीं म्याँ, मद्श टैटी मीसीफू ट्रिंकल ट्रिंकल दी, पानी बन हो जाए अभी माफ करना टैटी कोई बात नहीं मीसीफू चलो घर चलकर कपड़े बदल लेते हैं आज रात को हम स्वादिष्ट सलाद खाएंगे ये क्या हुआ ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा बैचारी टैटी मैंने क्या गुलत किया देखो टैटी मैंने एक नया इन्वेंशन किया है टैटी तुम ठीक तो मैं थोड़ी उदास हूँ क्या हुआ कुछ दिनों पहले मैंने बड़े जाओ से धेड़ सारी सबजियां उगाई थी लेकिन वो अब तक नहीं होगी चिंता मत करो टैटी देखना बहुत जल्दी हुग जाएगी हलो लिली हलो मिसीफू मेरी बेहन कहा है वो नहीं आई क्या वो थोड़ी उदास है क्योंकि उसके गार्डन में एक भी सबजी नहीं होगी है इसलिए वो नहीं आई बेचारी टैटी हमें उसकी मदद करनी चाहिए हाँ वीचार तो अच्छा है ओ बेचारी टैटी उसका अच्छा फैन होने के नाते मुझे उसकी मदद करनी चाहिए चलो देखते हैं पॉधो को जल्दी उगाने की आशद्धी जल्दी उगाने के लिए बड़ा बनाने के लिए बहुत ही बड़ा बनाने के लिए लो हो गया टैटी मैं आ गया महोन जोदुगर आ गया कितने दुख की बात है ना टमाटर ना गाजर ना ककड़ी कुछ भी नहीं होगा चिंता मत करो टेटी देखना और सबकुछ जल्दी उख जाएगा काश उख जाए चलो अब बहन की मदद करते हैं ट्विंकल ट्विंकल भी सारे के सारे प्लांट उखने लगे अभी हाँ मज़ा आएगा अगर वो बोलने वाले हो तो और भी मज़ा आएगा पकार टेटी बहुत खुश होने वाली है घर जाने का समय हो गया दोस्त की मदद करनी ही होगी अरे वा इसमें से कुछ तो उखने भी लगे हैं मैं अपने इन्वेंशन का इस्तिमाल करके इन्हें उखाऊंगा और हेल्दी बनाऊंगा चलो अब घर जाता हूँ देखो मिसी फूद तुमने सच कहा था पौदे उगाए अगर हम थोड़ी सब्चिया नाश्टे के लिए तोड़ ले तो हाँ ये तो बहुत अच्छा विचार है चलो ओर्वे ओ ये तो बहुत बरे टमाटर है मुझे रहने दो प्लीज ओ टैटी क्या टमाटर बोलते भी है शर मामे चाहिए जल्दी छिप चाओ ओ ककड़ी गाती भी है हमें मत खाना खाना, प्लीज, प्लीज, अर बुलने वाले गाजर, ये सब क्या है, टटी, जैदी आओ क्या हुआ मीसिफू? इन सब खीनो को तो देखो तुम हमें नहीं हरा पाऊगी, हम हेल्दी और ताकतवर हैं मुझे नहीं पता था मेरी इंवेंशन इतनी पाउरफुल होगी मुझे माफ करना हाँ पाउरफुल था है लेकिन वो बोलने कैसे लग गए और कांडी वर उस प्लांट कैसे हो गाया माफ करना दोस्तों मेरी वज़े से हुआ मुझे लगा तुम खुश हो जाओगे और ये मेरी भी गलती है मैं टैटी की मदद करना चाहता था इसलिए मैंने जादू ये आफशद्दी डाली मैं माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि मैं तुम्हरा सबसे बड़ा फैन हूँ मैं तुम्हें उदास नहीं देख सकता लेकिन अब हम क्या करें वो यहीं पर आ रहे हैं टैटी अपनी जादू की छड़ी चलाओ नहीं कर सकती वो घर पर रहे गई चिंता मत करो दोस्तों मैं हूँ ना नहीं नहीं लिली तुम नहीं शान्त हो जाओ सारे के सारे प्लांट चूमतर हो जाएं विश्वास नहीं होता सारे के सारे प्लांट गायब हो गए देखा जादू का कमाल नहीं मादाद मैंने तुम्हें पकड़ लिया है बहन जिंता मत करो दोस्तों मैंने बंद कर दिया है अब वो नहीं आ पाएंगे अब हम क्या करें अगर हम उन्हें मैजिक होवर से वैक्यूम कर दे तो काम नहीं करेगा मुझे बुरा लग रहा है क्यों क्योंकि वो बोल सकते हैं उनमें फीलिंग्स हैं वो हमारी तरह हैं हम बाहर से अलग हैं लेकिन अंदर से तो एक जैसे दोस्तों मेरे पास एक आइडिया है क्यों न हम उन्हें मेरी गुनिया में ले आएं यहां बहुत से सबजियां बाते करती हैं गाती हैं उन्हें कमफर्टेबल फिल होगा अच्छा विचार है अरे हां वो कार्निवरस प्लांट भी ले जाना नहीं कार्निवरस प्लांट नहीं दोस्तों शान्त हो जाओ हम शान्ती के लिए हमारे महाल जादुगर तुम्हें उनकी दुनिया में ले जाएंगे जहां धेर सारी सबजियां बाते करती हैं गाती हैं अर मेरा क्या सारी सबजियां और कार्निवरस प्लांट छोटे हो जाएं जंग जंग जाओ जादुई दुनिया में आ जाएं रहने के लिए कितनी अच्छी जगा है